हेलो फ्रेंड्स, मैं मीनू आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। आज मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल सी कुर्ती की कटिंग और stitching शेयर करूँगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये कुर्ती दिखने में जितनी सुंदर है उतनी बनाने में भी आसान है। इसके लिए मैंने तीन मीटर फैब्रिक लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए मैंने फैब्रिक के दो पीस लिए हैं। फैब्रिक की लेंथ है पंद्रह इंच और फैब्रिक की विड्थ है बीस इंच। जितनी भी आपको टॉप पार्ट की टोटल लेंथ रखनी है उसमें एक इंच प्लस करके लेंगे। अब फैब्रिक को मैंने सेंटर से फोल्ड कर लिया है तो ये इस तरीके से चार तह मिल गई है फैब्रिक की। अब बंद वाली साइड से हम मार्किंग करेंगे तो सबसे पहले ऊपर से शोल्डर के लिए मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर शोल्डर लेंगे सात इंच। यहाँ से नीचे आर्मोल के लिए मार्किंग करेंगे तो आर्मोल भी लेंगे सात इंच। इन दोनों निशानों को मिला लेंगे। इस निशान को भी यहाँ से सीधा कर लेंगे। यहाँ से चेस्ट के लिए मार्किंग करेंगे तो जो भी चेस्ट राउंड होगा उसका फोर्थ पार्ट करके यहाँ पर लेना है। तो यहाँ पर मैंने आठ इंच पे मार्क किया है। अब यहाँ से कमर के लिए मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर जो भी वेस्ट राउंड होगा उसका फोर्थ पार्ट करेंगे तो यहाँ मैंने साढ़े छः इंच पे मार्क किया है। इन दोनों निशानों को स्केल की मदद से मिला लेंगे। अब यहाँ से बाहर की तरफ डेढ़ से दो इंच मार्जिन लेना है। यहाँ से ऊपर की तरफ एक इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पर हल्की सी गोलाई का शेप देंगे। यहाँ पर हम आर्मोल का शेप ड्रॉ कर लेंगे और हाफ इंच अंदर से फ्रंट आर्मोल के लिए शेप ड्रॉ करेंगे। बंद वाली साइड से नेक के लिए चार इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ पर हम बोट नेक बनाएंगे। हाफ इंच शोल्डर डाउन करेंगे। इस पॉइंट को भी नेक के पॉइंट तक मिला लेंगे। नेक हम stitching के टाइम पर ही कट करेंगे। अब सेम मार्किंग पर कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर ली है। अब इसमें से फ्रंट पार्ट को अलग करेंगे और फ्रंट आर्मोल की भी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर टॉप पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव के लिए भी मैंने फैब्रिक के दो पीस लिए हैं और इसे सेंटर से फोल्ड कर दिया है। तो ये फैब्रिक फोर लेयर में हो गया है। स्लीव की चौड़ाई मैंने रखी है साढ़े आठ इंच। जितना भी आर्मोल होगा उसमें डेढ़ से दो इंच प्लस करके लेंगे और लेंथ के लिए मैंने साढ़े पंद्रह इंच पे मार्क किया है। रेडी लेंथ हमें बारह इंच चाहिए तो साढ़े तीन इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। अब यहाँ पर ओपन वाली साइड से तीन इंच पे डाउन करेंगे। स्लीव बॉटम हम लेंगे छः इंच, साढ़े चार तैयार चाहिए और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। इन दोनों निशानों को स्केल की मदद से मिला लेंगे।
अब यहाँ पर स्लीव का शेप ड्रॉ करेंगे। हाफ इंच अंदर से फ्रंट आर्म होल के लिए शेप ड्रॉ करेंगे। अब इसी मार्किंग पर कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्लीव की कटिंग कर ली है। अब इसको ओपन करेंगे और फ्रंट आर्म होल के शेप की भी कटिंग कर लेंगे। अब हम stitching की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर पहले टॉप पार्ट का फ्रंट पार्ट तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने पेस्टिंग पेपर पर नेक की कटिंग कर ली है। दोनों ही फैब्रिक के सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लिया है और दोनों ही फैब्रिक को सेंटर से सेंटर मिलाते हुए रखेंगे। यहाँ पर मैंने बोट नेक कट किया है, तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने रखी है आठ इंच और जो इसकी डीपनेस है वो रखी है साढ़े तीन इंच। नेक को फैब्रिक की राइट साइड पर रखेंगे और पिन से सिक्योर कर लेंगे। अब पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल साइड साइड में हमें सिलाई लगाना है। इस तरह से नेक बनाने से बहुत ही फिनिशिंग के साथ नेक रेडी होता है। अब यहाँ पर पिंस को रिमूव कर लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। नेक लाइन पर छोटे छोटे से कट लगाएंगे, इससे नेक पलटने में आसानी रहती है। नेक को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। जिस तरह से मैंने फ्रंट नेक रेडी किया है उसी तरह से मैंने बैक पार्ट का नेक भी रेडी कर लिया है। बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट के ऊपर उल्टा रखेंगे और दोनों के शोल्डर मैच करते हुए शोल्डर ज्वाइन कर लेंगे। अब हम बॉटम का पार्ट तैयार करेंगे। तो इसके लिए अगेन मैंने फैब्रिक के दो पीस ले लिए हैं। ये फैब्रिक की लंबाई है और ये फैब्रिक की चौड़ाई है। यहाँ पर फैब्रिक की लेंथ मैंने ली है तीस इंच। जितनी भी आपको कुर्ती की टोटल लेंथ रखनी है उसमें से टॉप पार्ट की लेंथ माइनस करेंगे और उसमें दो इंच प्लस करेंगे। तो यहाँ पर मुझे टोटल लेंथ रखनी है फोर्टी टू इंच, उसमें से मैंने टॉप पार्ट का चौदह इंच माइनस किया तो बचा अट्ठाईस इंच और दो इंच उसमें प्लस करेंगे सिलाई मार्जिन का। फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी थ्री इंच। अब यहाँ पर एक तरफ हम प्लेट्स बनाएंगे तो जितना भी टॉप पार्ट में आपने मार्जिन रखा है उतना ही मार्जिन के लिए यहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच पे मार्क किया है और इसके बाद से हम अपनी प्लेट्स बनाएंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच की प्लेट बनाई है। आप अपने फैब्रिक के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर गैदर्स भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हम पूरे ही फैब्रिक में प्लेट्स डाल लेंगे और साइड में डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैंने प्लेट्स ले ली है, इसके ऊपर अब हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। अब हम इसको टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। तो ये टॉप पार्ट मैंने ले लिया है। जो प्लेट्स की चौड़ाई है वो टॉप पार्ट की जो कमर के साइज़ वाला पार्ट है उसकी जितनी होनी चाहिए। तो ये देखिए इसके बराबर है। अब टॉप पार्ट को हम इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और दोनों पार्ट्स को मैच करते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जैसे फ्रंट पार्ट के साथ बॉटम अटैच किया है उसी तरह से बैक पार्ट को भी तैयार कर लिया है। अब हम स्लीव को रेडी करेंगे।
इसके लिए मैंने पेस्टिंग पेपर के दो स्मॉल पीस लिए हैं और उसको एक तरफ से ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है, एक इंच जितना। इसकी जो लेंथ है वो है चार इंच और जो इसकी विड्थ है वो है एक इंच। अब हम इसको कपड़े पर पेस्ट कर लेंगे। तो इसे मैंने कपड़े पर पेस्ट कर लिया है हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, और इसी तरीके की एक और पट्टी मैंने कट करके इसके नीचे की तरफ रखी है। अब हम इसके तीनों तरफ सिलाई लगाएंगे और नीचे से इसे ओपन रखेंगे। अब कॉर्नर पर स्मॉल कट लगाएंगे और इसे पलट कर सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पलट कर सीधा कर लिया है और इसके जैसी एक और पट्टी बना ली है और दोनों पर टॉप स्टिच लगा ली है। अब हम इसको स्लीव में अटैच करेंगे। यहाँ पर स्लीव की लेंथ हमने रखी थी साढ़े पंद्रह इंच, तैयार हमें बारह इंच चाहिए और आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। तो स्लीव को सेंटर से रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे और सेंटर में नीचे से तीन इंच पे एक मार्क करेंगे। अब स्लीव को रॉन्ग साइड से ओपन करके रखेंगे और सेंटर में जो मार्क किया है तीन इंच पर, उस पर पट्टी को रखकर स्टिच कर लेंगे। अब नीचे से क्वार्टर इंच फोल्ड करके एक रफ सिलाई लगा लेंगे। अब स्लीव को राइट साइड में टर्न करेंगे और जो तीन इंच एक्स्ट्रा लिया था उसको यहाँ पर डबल फोल्ड करेंगे। तो ये इस तरीके से फोल्ड होगा और जो पट्टी हमने लगाई थी वो ऊपर की तरफ आ जाएगी। अब हम यहाँ पर किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ पर जो रफ स्टिच हमने लगाई थी उसे निकाल देंगे। अब दोनों ही साइड जो स्लीव बॉटम फोल्ड किया है उस पर एक एक सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ से ये इस तरीके से ओपन रहेगा और जो ये फ्लैप हमने लगाया है उस पर भी एक स्टिच लगा लेंगे। अगर आप चाहें तो इस पर बटन लगा लें, अदरवाइज़ ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये स्लीव रेडी हो गई है। अब हम इसे आर्म होल पर अटैच करेंगे। तो इस तरह से कुर्ती को ओपन करके रखेंगे। स्लीव और कुर्ती दोनों की ही राइट साइड अंदर की तरफ रखेंगे और दोनों को बराबर मिलाते हुए अटैच कर लेंगे। स्लीव अटैच करने के बाद कुर्ती को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे और फिटिंग के लिए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऊपर से पंद्रह इंच पे स्लीट के लिए मार्किंग किया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब यहाँ से नीचे स्लीट को फोल्ड करेंगे तो जितना भी मार्जिन आपने रखा है उसको यहाँ पर डबल फोल्ड करेंगे और किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से हम बैक वाले पार्ट में भी डबल फोल्ड करेंगे और किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। सामने वाले साइड और नीचे की तरफ भी इसी तरह से डबल फोल्ड करेंगे और किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर मैंने स्लीट बना ली है। अब हम कुर्ती को ओपन करके रखेंगे।
ये मैंने एक डोरी बनाई है, इसको हम लूप बनाएंगे और स्लीट के सेंटर में रखेंगे और तीन से चार बार सिलाई लगाकर इसे पक्का कर लेंगे। इसी तरह से मैंने दूसरी वाली साइड में भी लूप को अटैच कर लिया है। अब हम इसमें डोरी डालेंगे। यहाँ पर मैंने लटकन बनाई है, इसको लूप में डालेंगे और कुर्ती को कंप्लीट करेंगे। ये कुर्ती बनकर रेडी है। Thanks for watching.